पाकिस्तान का मीडिया यहाँ के कंटेंट क्रिएटर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट सीख पा हो रहे हैं इस बात को लेके कि इंडिया ने एक नया शोशा छोड़ा है। उसमें उन्होंने कहा है कि हमें हाइब्रिड मॉडल जो है वो दिया जाए। आईसीसी से बीसीसीआई ने रिक्वेस्ट की है और यहाँ पे ये लाल पीले हो रहे हैं। मैंने कोई दो माह पहले अपनी वीडियो बनाई और उसमें बिल्कुल क्लैरिटी के साथ एक बात बता दी थी कि भाई CHAMPIONS TROPHY PAKISTAN में नहीं होगी। अगर पाकिस्तान में होगी तो full fledge CHAMPIONS TROPHY PAKISTAN में नहीं खेली जाएगी। कुछ ना कुछ हिस्सा या हाइब्रिड मॉडल पे मुश्तमिल होगा या सारी CHAMPIONS TROPHY PAKISTAN से बाहर खेली जाएगी। अब इसके पीछे कुछ चीजें हैं। पाकिस्तान का जो बोर्ड है वो अनफॉर्चुनेटली यहाँ के पॉलिटिशियंस चलाते हैं और यहाँ के पॉलिटिशियंस पे रत्ती बराबर एतबार नहीं है। मुझे तो नहीं है, मैं दूसरी अवाम का मुझे कोई आइडिया नहीं है। अब यहाँ पे LOLLYPOP देगा बीसीसीआई आपको, कोई बाइलेटरल सीरीज कह दे, कोई मैच कह दे इस तरह का, तो LOLLYPOP लेके आप खुश होंगे, लेकिन जब एग्जीक्यूट करने का टाइम आएगा, वो मैचेस, वो उनके वादे, तो वो, वो LOLLYPOP आपके मुँह से ऐसे निकालेंगे और आप फिर देखते रह जाएँगे, आपके मुँह में तो उसका चस्का भी नहीं आना LOLLYPOP का, क्योंकि उन्होंने चस्का लेने से पहले LOLLYPOP आपके मुँह से निकाल लेना है। और ये पाकिस्तान की क्रिकेट के साथ होता रहा है। एशिया कप भी तो पाकिस्तान में होना था, एशिया कप क्यों नहीं आपने करवाया? आप कहते भाई नहीं अगर वो इंडिया आ रहा तो हम इंडिया के बगैर करवा लेंगे, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। ठीक है, आपको थोड़ा माली नुकसान होता है, लेकिन मोरल आपकी जो है वो वैल्यूज बढ़ जाती। आप बड़ी हद तक जो है इस बात में अब क्लियर होते कि भाई अगर इंडिया नहीं आएगा तो ठीक है ना आए, लेकिन उसके बगैर भी CHAMPIONS TROPHY हो सकती है। लेकिन आपने उनको एक विंडो दी, एक डायरेक्शन दी सोचने की कि नहीं अगर एशिया कप हाइब्रिड मॉडल में हो सकता है तो भाई CHAMPIONS TROPHY क्यों नहीं हो सकती। तो भाई जितने भी पाकिस्तान में ये चूरन बेचने वाले हैं और सीख पा होते हैं इतनी छोटी छोटी सी बात पे, वो अब ग्राउंड रियलिटी को सोचें, समझें और अपना घर साफ करें। यहाँ का जो बोर्ड है आपके साथ जो है वो बिट्रे कर रहा है, आपको धोखा दे रहा है और आप इंडियन मीडिया के ऊपर चढ़ाई कर रहे हैं। आप अपने बोर्ड को ठीक करें। यहाँ पे पॉलिटिशियंस क्रिकेट चलाते हैं, आप उनके ऊपर उंगली उठाएँ, उनको पॉइंट आउट करें, उनकी आप तारीफें करते हैं, फॉनिंग करते हैं कुछ फायदा हासिल करने के लिए। आप क्यों नहीं बात करते कि जो क्रिकेटर्स हैं उनको हक दिया जाए, जो पाकिस्तान में 25-25 साल, 30-30 साल क्रिकेट खेलता है, पाकिस्तान को सर्व करता है, वो क्यों नहीं चेयरमैन बन सकता? ये बात आप कहते नहीं है। तो ये चीजें इंटरलिंक करती हैं। बड़े भाई मुझे कमेंट में ये कहते हैं कि आप दोनों चीजों को मिक्स कर रही हैं, दोनों चीजें इंटरकनेक्टेड है भाई। PCB जो क-, का जो चेयरमैन है वही रिस्पॉन्सिबल है, वही फैसला लेगा कि भाई CHAMPIONS TROPHY अगर इंडिया नहीं आएगा तो इंडिया के बगैर हो पाएगी या नहीं हो पाएगी।